हाई दोस्तों, आपने मोबाईल पे तो fingerprint लगाए है हुगा पर्ण्तु आपने WhatsApp पे fingerprint कभी नहीं लगाया होगा तो चलिए आज कि इस नहे अंदाज में WhatsApp पे fingerprint लगाएंगे तो देखिए आपको WhatsApp पे क्या करना है इसके लिए आपको अपने मोबाइल में जाना है और इधर आपको प्ले स्टोर पे जाना है तो प्ले स्टोर पे जैसे क्लिक करोगे आप इधर से वाटसप को आपको अपडेट कर लेना है जैसे कि मैंने अपडेट किया हुआ है आप इधर से अपडेट कर लेना है अपडेट setting के option पे मैं click करूँगा जैसे मैं setting के option पे click करूँगा तो ये अलग-अलग features देखने को मिल जाएगा आपको देखिए setting में option खोल लेता हूँ setting में खोलूँगा तो आपको account पे जाना है जैसे account पे जाऊँगा इसके अंदर फिर आपको privacy पे जाना है अलोक विद्धा फिंगर्प्रिंट आपको अनेबल हो जाएगा फिंगर्प्रिंट तो आपको क्या करना है इदर से क्लिक करना है आपको फिर फिंगर्प्रिंट लगा लेना है जैसा कि मेरा फिंगर्प्रिंट फ्रंट में है तो आप इदर से फिंगर्प्रिंट लगा सकते ह पीछे है तो ऊपर नीचे है जहां पर है उदर से आप स्कैन कर लेगेजी इसकी बाद आपको इमेडिटली करना है और इसको छोड़ देना आपको one minute करना है तो one minute आप कर सकते हैं नहीं तो इसके पाद आपका लग जाएगा fingerprint लोग जैसा कि आप मोबाइल में लगाते हूं इसी तरह आपका भी WhatsApp में लग जाएगा जैसे कि मैं मोबाइल में जैसे मोबाइल में उपरेट कर रहा हूं तो मोबाइल उपरेट करता ही आपको क्या इदर से खुल जाता है आपको WhatsApp पे इस कोई नहीं खोल पाएगा इस तरह से आप अपने प्राइवेट चैट को भी असानी से होल्ड कर सकते हैं तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ share कीज़े क्योंकि नया है वीडियो और नय वीडियो के इसी तरह की वाटसप की जैनकारी में लाता रहता हूँ प्लीज इसको सभी गुरूपों में share कर दो आपने अपने दोस्तों को बता दो कि वाटसप पे भी fingerprint का लोग आ गया है तो आज की वीडियो में जैहिन बाई बाई थैंक्स पोर वोचिंग